हाय गाइस, मुझे यकीन है कि आप जानते ही होंगे कि मुझे क्रिकेट देखना और उसका एनालिसिस करना कितना ज्यादा पसंद है। और हाल ही में मुझे माई इलेवन सर्कल नाम का एक बेहतरीन फैंटेसी स्पोर्ट्स ऐप मिला, जहां पर आप अपने क्रिकेट के नॉलेज और स्किल्स का इस्तेमाल करते हुए बड़े प्राइजेस जीत सकते हैं। माई इलेवन सर्कल पर फैंटेसी क्रिकेट खेलना वास्तव में बहुत ही ज्यादा आसान है। आपको करना कुछ नहीं है, दोनों विरोधी टीमों में से आपको अपनी इलेवन चुन लेनी है और अपनी टीम बना लेनी है। माई इलेवन सर्कल की एक और खास बात यह है कि यहाँ पर हम सचमुच V V S Laxman, Saurabh Ganguly, Ajinkya Rahane, Shane Watson और राशिद खान जैसे चैंपियंस क्रिकेटरों के साथ फैंटेसी गेम खेल सकते हैं और उनके साथ हेड टू हेड खेलने का मौका पा सकते हैं। माई इलेवन सर्कल पर एक खास कॉन्टेस्ट आपके लिए रखा गया है, जहां पर आप हाल ही में चल रहे क्रिकेट टूर्नामेंट्स में फर्स्ट रैंक लाकर पच्चीस लाख रुपए का कैश जीत सकते हो। और इतना ही नहीं, अगर आप इस ऐप को डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड करोगे तो आपको पंद्रह सौ रुपए तक का welcome bonus भी मिलेगा। साथ ही साथ मेरे व्यूअर्स को, खास करके मेरे व्यूअर्स को पच्चीस परसेंट का एक्स्ट्रा डिपॉजिट बोनस भी मिलेगा। इसके लिए आपको करना कुछ भी नहीं है, बस डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करना है और आपको इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। आपका जीता हुआ कैश सीधे आपके खाते में डिपॉजिट कर दिया जाएगा। आपको बता दें कि माई इलेवन सर्कल वास्तव में बहुत ही ज्यादा सेफ एंड सिक्योर ऐप है। यहाँ पर कुछ विनर्स ऐसे भी हैं जो कि हाल ही में माई इलेवन सर्कल पर करोड़पति बने हैं। तो फिर आप किसका इंतजार कर रहे हैं? डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से ऐप को डाउनलोड करें और अभी अपनी टीम बनाएं।
This game involves an element of financial risk and may be addictive. Please play responsibly and at your own risk. Thank you.
Hey guys, welcome back to channel. This is the YouTube boy video. England बनाम पाकिस्तान टी ट्वेंटी सीरीज आज से शुरू हो रही है। वनडे मुकाबलों में धूल चटाने के बाद अब इंग्लैंड की टीम तैयार है पाकिस्तान को एक बार फिर से धूल चटाने के लिए। वहीं पाकिस्तान की टीम जो है वनडे सीरीज में मिली हार का बदला लेने के इरादे से उतरेगी। ऐसे में काफी कमाल का मुकाबला होने वाला है ये और बहुत ही ज्यादा मजा आएगा। बहुत सारा पैसा हम अर्न करेंगे फैंटेसी क्रिकेट के थ्रू, क्योंकि ये सीरीज बहुत ही ज्यादा मजेदार होने वाली है। वनडे सीरीज के बाद हमें ये भी पता चल गया है कि कौन कौन से प्लेयर्स अच्छे फॉर्म में है, कौन कौन से प्लेयर्स जो है अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं टी ट्वेंटी सीरीज के दौरान। ऐसे में हम इस मुकाबले में करने वाले हैं इस मैच का प्रेडिक्शन एंड Preview. आपको बताएंगे कौन सी टीम ये मुकाबला जीतेगी, उसके अलावा pitch report, fast stats, playing eleven के साथ साथ हम आपको इस मुकाबले की बेस्ट फैंटेसी टीम भी देंगे, जिसका इस्तेमाल करते हुए आप वाकई में बहुत ही ज्यादा पैसा अर्न कर सकते हो माई इलेवन सर्कल जैसे प्लेटफॉर्म पर। तो माई इलेवन सर्कल को डाउनलोड जरूर कर लेना। सबसे पहले हम यहाँ पर बात करते हैं पिच की। तो ये जो मुकाबला है टेंट ब्रिज में खेला जाने वाला है, नॉटिंघम में खेला जाने वाला है। सोलह जुलाई का दिन है और रात ग्यारह बजे से मुकाबला शुरू होगा, यानी कि डिनर वगैरह करने के बाद सुकून से हमें ये मैच देखना है। इसमें हमें अपनी फैंटेसी टीम बनानी है और फैंटेसी कॉन्टेस्ट खेलना है। यहाँ पर अब तक ग्यारह मुकाबले खेले जा चुके हैं। पांच बार पहले बैटिंग करने वाली और छह बार बाद में बैटिंग करने वाली टीम जीतती है। यहाँ पर एवरेज स्कोर की बात की जाए तो एक सौ चौवन का है, यानी कि एक सौ पचास साठ यही होता है। फ्लैट सरफेस है, ज्यादा गेंदबाजों को मदद नहीं मिलती है, बल्लेबाजों को ज्यादा मदद मिलती है और कभी कभार जो है स्पिनर्स यहाँ पर काफी कमाल धमाल दिखाते हैं। स्कोरिंग पैटर्न की बात की जाए तो बिलो एक सौ पचास पांच बार बन चुका है, एक सौ पचास से एक सौ सत्तर के बीच दो बार, एक सौ सत्तर से एक सौ नब्बे दो बार, एक सौ नब्बे प्लस का दो बार बन चुका है। यहाँ की विकेट मैंने आपको बताया कि फ्लैट सरफेस है, स्पिनर्स को थोड़ी बहुत मदद आपको देखने को मिल सकती है। यहाँ पर आखिरी जो मुकाबला खेला गया था चौबीस जून को खेला गया था दो हज़ार बारह में, एक सौ बहत्तर वेस्ट इंडीज ने बनाया था और एक सौ तिहत्तर बनाकर इंग्लैंड वो मुकाबला जीत गई थी। उसके उससे पहले अठारह जून को मुकाबले खेले गए थे, उसके बाद अठारह जून दो हज़ार नौ को, सोलह जून दो हज़ार नौ को, और बहुत मतलब काफी समय पहले यहाँ पर मुकाबले खेले गए हैं। और जो भी खेले गए हैं आप देख सकते हैं बल्लेबाजों को काफी मदद मिली है, बल्लेबाजों ने काफी अच्छा परफॉर्म किया है। आ, साउथ अफ्रीका बनाम इंडिया यहाँ पर एक मुकाबला खेला गया था जो कि लो स्कोरिंग हुआ था। बाकी सभी जो मुकाबले यहाँ पर आपको वीडियो को पॉज करके देख लेना, सभी जो है बल्लेबाजों के फेवर में गए हैं। हेड टू हेड मुकाबलों की बात की जाए तो बारह मुकाबले अब तक इन दोनों टीमों के बीच खेले जा चुके हैं, सॉरी सत्रह मुकाबले खेले जा चुके हैं। इंग्लैंड की टीम बारह बार जीती है और पाकिस्तान की टीम पांच बार जीती है। यहाँ पर last five head to head मुकाबले की बात की जाए तो दो दो मैच दोनों टीमें जीती है, एक मैच का कोई रिजल्ट नहीं रहा है। प्लेइंग इलेवन की बात की जाए तो आप देख सकते हैं कि इंग्लैंड की टीम में हमें काफी बदलाव देखने को मिलेगा। जेसन रॉय की वापसी होगी, जॉस बटलर उनके साथ ओपनिंग करते हुए दिखाई देंगे, David Malan one down batting करेंगे, जॉनी बेयरस्टो चौथे नंबर पर आएंगे, पांचवें नंबर पर मॉर्गन, छठे नंबर पर लियम लिविंगस्टोन। अगर प्लेइंग इलेवन में होते हैं तो ज्यादातर चांसेस ये है कि लुइस जॉर्जी को इनकी जगह टीम में रखा जाए, क्योंकि काफी अच्छे फॉर्म में विकेट्स भी ले रहे हैं साथ ही साथ टी ट्वेंटी प्लस में, और अभी जो सीरीज हुई है पाकिस्तान के खिलाफ ओ डी आई वाली, उसमें भी काफी अच्छा परफॉर्मेंस रहा था। तो लियम लिविंगस्टोन अगर नहीं खेलते हैं तो उनकी जगह लुइस जॉर्जी आएंगे और उन्हीं के चांसेस ज्यादा हैं। मोइन अली लियम लिविंगस्टोन की जगह बैटिंग कर सकते हैं और डेविड मलान उसके बाद बैटिंग करने आ सकते हैं। क्रिस जॉर्डन और आदिल रशीद और महमूद। बात करें अगर पाकिस्तान की टीम की तो पाकिस्तान की टीम में भी काफी प्लेयर्स की वापसी हो रही है, जैसे कि मोहम्मद हाफिज आपको देखने को मिलेंगे, इमाद वसीम, फहीम अशरफ। मतलब कि पाकिस्तान की टीम में कुछ खास बदलाव हमें देखने को नहीं मिलेंगे, लेकिन इंग्लैंड की टीम पूरी तरीके से बदल जाएगी। जो एक मजबूत वाली इंग्लैंड की टीम हमें देखने को मिलती है वो टीम हमें देखने को मिलेगी। यहाँ पर दोनों टीमों के खिलाड़ियों का स्टैट्स हो रहा है, आप वीडियो को पॉज करके पढ़ लेना। जेसन रॉय बहुत ही अच्छे फॉर्म में है। आखिरी कुछ मुकाबलों की बात की है, ये टी ट्वेंटी और वनडे दोनों की मैं बात कर रहा हूँ, तो जेसन रॉय ने पिछले तीन पारियों में छत्तीस, सत्रह और साठ का स्कोर किया है, बहुत ही अच्छे फॉर्म में। जॉस बटलर भी काफी अच्छे फॉर्म में, बाईस, पचपन, बीस और अड़सठ का स्कोर किया है, यानी कि पिछले पांच मैचों में दो अर्धशतक लगाया है और एक ट्वेंटी प्लस का स्कोर है। डेविड मलान बहुत ही अच्छे फॉर्म में चल रहे थे, लेकिन वनडे सीरीज के दौरान दो बार डक पर आउट हुए, छिहत्तर और अड़सठ उससे पहले स्कोर कर चुके हैं। जॉनी बेयरस्टो काफी अच्छे फॉर्म में, इक्यावन, पैंतालीस, उनतीस, एक मैच में जीरो पर आउट हुए थे श्रीलंका के खिलाफ, तो श्रीलंका के खिलाफ नहीं उससे पहले। तो यहाँ पर आ, मतलब कि इंग्लैंड की बल्लेबाजी काफी अच्छे फॉर्म में है, संतुलित है और सभी के सभी खिलाड़ी कंसिस्टेंसी के साथ यहाँ पर आप देख सकते हैं कि रन भी बना रहे हैं। मॉर्गन का फॉर्म थोड़ा सा कंसर्न है इंग्लैंड के लिए, लेकिन बाकी के बल्लेबाज इतने अच्छे फॉर्म में हैं कि इस कंसर्न को दूर किया जा सकता है। हालांकि मैं आपको बता दूं कि आखिरी मुकाबला जो मॉर्गन ने खेला था उसमें उन्होंने पचहत्तर रन की शानदार पारी श्रीलंका के खिलाफ खेली थी। लियम लिविंगस्टोन भी कुछ खास अच्छे फॉर्म में नहीं है, लेकिन हाँ आप देख सकते हैं कि विकेट्स इन्होंने इस दौरान आ, काफी लिए हैं, एक एक विकेट करके लिया, साथ ही साथ पैंसठ रन का एक बड़ा स्कोर भी है इनका। तो ओके ओके फॉर्म हम कह सकते हैं, लेकिन मुझे पर्सनली जहां तक लगता है कि इनकी जगह लेविस जॉर्जी को टीम में रखा जाए तो ज्यादा बेटर रहेगा। बाकी अब कप्तान जॉन मॉर्गन की मर्जी, और विकेट भी थोड़ा फ्लैट है तो हो सकता है कि लियम लिविंगस्टोन के फेवर में जो है फैसला जा, चला जाए। मोइन अली यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अट्ठाईस उनतालीस दो पारियां खेला है इन्होंने, ज्यादा बैटिंग हाल फिलहाल में इन्हें नहीं मिली है, एक एक विकेट लिया, यानी कि दो मैचों में दो विकेट लिया है। डेविड विले बहुत ही अच्छे फॉर्म में है और मेरी तरफ से ये खिलाड़ी आपकी टीम में होना ही चाहिए। कैप्टन भी आप बना सकते हो। मैं अभी रिसेंट जितने भी कॉन्टेस्ट खेला हूँ उसमें मोस्टली ये कैप्टन या वाइस वाइस कैप्टन जरूर रहे हैं। डेविड विले आप देख सकते हैं कि तीन विकेट, दो विकेट, चार विकेट, दो विकेट, काफी अच्छे फॉर्म में है। तो मेरी तरफ से ये कैप्टन और वाइस कैप्टन के लिए प्रिफर्ड चॉइस हो सकते हैं। क्रिस जॉर्डन एक एक विकेट लेकर देते हैं और आखिरी मुकाबले में तो इन्होंने तीन विकेट लिया था। तो क्रिस जॉर्डन को आप चाहो तो ड्रॉप कर सकते हो, डेविड विले को ड्रॉप मत करना और कैप्टन और वाइस कैप्टन भी आप डेविड विले को बना सकते हो। लुइस जॉर्जी खेलते हैं तो उनके साथ भी आप चांस ले सकते हो। आदिल रशीद को आप अपनी टीम से ड्रॉप कर सकते हो। हालांकि जब भी मैं इन्हें अपनी टीम में लेता हूं तो ये विकेट्स नहीं लेते हैं, जब मैं ड्रॉप करता हूं तो विकेट्स ले जाते हैं। लेकिन इस मैच के लिए मैं ये कहूंगा कि आदिल रशीद को आप ड्रॉप करें, महमूद को जरूर लेना, बहुत ही अच्छी गेंदबाजी करने वाले हैं इस मुकाबले में और अच्छे फॉर्म में भी आप देख सकते हैं कि आखिरी कुछ मुकाबलों में चार एक, चार दो, तीन बहुत ही जबरदस्त परफॉर्मेंस करके दिखाया है। पाकिस्तान के खिलाड़ियों का यहाँ पर ओवरऑल स्टैट्स स्क्रीन पर शो रहा है, वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हो। रिसेंट फॉर्म की बात की जाए तो मोहम्मद रिजवान जीरो तीस तेरह पांच और चौहत्तर, मतलब ठीक ठाक ओके ओके फॉर्म में। लेकिन इससे पहले पी एस एल में बहुत ही जबरदस्त फॉर्म में दिखे थे, काफी क्लासिक प्लेयर हैं, आप इनको अपनी टीम में पिक कर सकते हो और टी ट्वेंटी मुकाबलों में बहुत ही अच्छा ये खेलते हैं। फखार जमान और शारजील खान में से कोई एक खेलेगा, ज्यादातर चांसेस है कि फखार जमान को ही मौका दिया जाए क्योंकि इंग्लैंड की सरजमी में ये काफी अच्छा खेलते हैं, मतलब इनकी बैटिंग स्टाइल को यहाँ की सरफेस काफी सूट करती है। रिसेंट फॉर्म की बात की जाए तो उन्नीस तेरह सैंतालीस दस और छह, मतलब कुछ खास फॉर्म नहीं है, तो ऐसे में चांसेस बनता है शारजील खान का। तो देखते हैं क्या होता है। मुझे जहां तक लगता है कि फखार जमान को एक और मौका दिया जाएगा। बाबर आजम अच्छे फॉर्म में थे, बीच में वनडे सीरीज के दौरान तीन मैचों की सीरीज थी, दो मैचों में कुछ खास स्कोर नहीं किया, लेकिन आखिरी मुकाबले में जो है इन्होंने अपने आलोचकों को करारा जवाब दिया। एक सौ अंठावन रन की जबरदस्त पारी खेली, जबरदस्त फॉर्म में है बाबर आजम, अच्छे टच में है, पी एस एल में भी अच्छा परफॉर्म करके आ रहे हैं। तो आप इनकी टीम, इनको अपनी टीम में जरूर रखें, चाहे ग्रैंड लीग की हो या फिर छोटी लीग की टीम हो। सेफ प्ले करना इनके साथ। शोएब मकसूद एक बहुत ही जबरदस्त खिलाड़ी है, वनडे सीरीज के दौरान इन्होंने कुछ खास कमाल धमाल नहीं किया था, लेकिन ये खिलाड़ी आपकी फैंटेसी टीम में जरूर होना चाहिए, की प्लेयर हो सकता है, यही खिलाड़ी मैच भी आपको जिता सकता है। बाकी सब प्लेयर्स तो सभी के टीम में होंगे ही होंगे। मोहम्मद हाफिज को आप ड्रॉप करना आ, मेरे हिसाब से अभी इनको लेना ठीक नहीं होगा। सदाब खान को भी आप चाहो तो ड्रॉप कर सकते हो, आ, मेरी तरफ से ये प्रिफर्ड नहीं है। हसन अली को आप अपनी टीम में लेके सेफ प्ले कर सकते हो छोटी लीग में, बड़ी लीग के लिए आप चाहो तो इन्हें ड्रॉप कर सकते हो, क्योंकि इस मैच में मुझे जहां तक लगता है कि इन्हें बड़ी बड़ी मार मार जो है पड़ने वाली पड़ने वाली है। शाहीन अफरीदी के साथ आप जा सकते हो। बाकी कुछ परफॉर्मेंस देख लेते हैं। जॉस बटलर छह पारियों में अड़सठ रन सिर्फ बना पाए हैं और मुझे जहां तक लगता है कि इस मैच में ये अपने इस स्टैट्स को सुधारने वाले हैं, नेक्स्ट लेवल पर ले जाने वाले हैं। कैप्टन के लिए भी एक बेहतरीन चॉइस है आपकी टीम में। विले और जॉस बटलर को आप बना सकते हो, या फिर आप चाहो तो जॉस बटलर और जेसन रॉय को बना सकते हो कैप्टन एंड वाइस कैप्टन, मेरी तरफ से प्रेफर्ड है, ठीक है। बाकी टीम मैं सेलेक्ट करूंगा, अभी आपको दिखाऊंगा। डेविड मुलान का भी रिकॉर्ड कुछ खास नहीं है, तीन तीन मैचों में चौरासी रन बनाए, बयालीस का एवरेज है। आ, उसके अलावा इयन मॉर्गन पंद्रह पारियों में तीन सौ नब्बे रन बनाए हैं पाकिस्तान के खिलाफ। इनको अपनी टीम में मैं तो नहीं कहूंगा कि लो, रिकॉर्ड अच्छा है, लेकिन इनका फॉर्म उतना कुछ खास नहीं, कंसिस्टेंसी उतनी अच्छी नहीं दिखा पा रहे हैं हाल फिलहाल में, तो इनको आप अवॉइड ही करो। मकसूद का रिकॉर्ड भी कुछ खास नहीं है। आदिल रशीद सात पारियों में छह विकेट ही ले पाए हैं। जॉर्डन भी छह पारियों में सिर्फ चार विकेट ले पाए हैं। पाकिस्तान की तरफ से फखार जमान तीन पारियों में सिर्फ चौवालीस रन ही बनाए हैं इंग्लैंड के खिलाफ। बाबर आजम चार पारियों में एक सौ संतावन रन, अच्छा रिकॉर्ड है इनका। सदाब खान तीन पारियों में पांच विकेट, ठीक है। हसन अली तेरह पारियों में बीस विकेट लिया है इन्होंने। हालांकि इनका रिकॉर्ड तो काफी अच्छा है, लेकिन मेरा प्रेडिक्शन ये है कि इस मैच में इनको मार पड़ सकती है। शाहीन अफरीदी चार पारियों में तीन विकेट। बाकी आपकी चॉइस है, अगर आप चाहो तो हसन अली को अपनी टीम में रख सकते हो। दोस्तों अब बात करते हैं कि किन किन खिलाड़ियों को मैंने अपनी फैंटेसी टीम में शामिल किया है। तो फैंटेसी टीम क्रिएट करने से पहले मैं आप सभी लोगों को याद दिला दूं कि अगर अभी तक आपने माई इलेवन सर्कल को डाउनलोड नहीं किया तो प्लीज डाउनलोड जरूर करना, क्योंकि बहुत ही अच्छा प्लेटफॉर्म है और वाकई में यहाँ पर जीतना बहुत ही ज्यादा आसान है। बाकी अदर प्लेटफॉर्म पे आप जो है प्ले, सारे प्लेयर्स को, जिन जिन प्लेयर्स को सिलेक्ट करना चाहते हो अपनी फैंटेसी टीम में, उनको सिलेक्ट नहीं कर सकते हो, लेकिन माई इलेवन सर्कल पर आप अपने हर पसंदीदा खिलाड़ी को या फिर जिस खिलाड़ी को भी अपनी टीम में रखना चाहते हो कर सक, रख सकते हो, क्योंकि यहाँ पर क्रेडिट कुछ इस तरीके से दिया गया है, मैनेजमेंट कुछ इस तरीके से किया गया है कि हर खिलाड़ी आपकी टीम में फिट आ जाएगा और इससे आपके जीतने के चांसेस भी बढ़ जाते हैं। क्रेडिट स्कोर वगैरह भी बहुत ही अच्छे से दिया जाता है। तो माई इलेवन सर्कल को डाउनलोड कर लेना, डाउनलोड करते ही पंद्रह सौ रुपए का बोनस मिलेगा और मेरे व्यूअर्स को भी मेरे लिंक से डाउनलोड करेंगे उनको उनके फर्स्ट डिपॉजिट पे ट्वेंटी परसेंट का एक्स्ट्रा कैश भी मिलेगा। वो बोनस नहीं होगा, वो कैश होगा। तो डाउनलोड जरूर कर लेना।
और टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करना क्योंकि वहां पर फाइनल और अपडेटेड टीम आएगी, साथ ही साथ ग्रैंड लीग की टीम भी आएगी और कुछ की प्लेयर्स भी मैं बताऊंगा जो कि इस मैच में धूम धड़ाका करने वाले हैं। और जैसा कि आपको पता ही है कि जो मैं टेलीग्राम पर की प्लेयर्स बताता हूं उनमें से पांच में से चार या फिर छह सात आठ बताता हूं, तो उसमें से मतलब कि अस्सी नब्बे परसेंट प्लेयर जो है परफॉर्म करते ही करते हैं। सबसे पहले हमें विकेट कीपर्स लेने हैं, तो तीन विकेट कीपर्स के साथ हम जा रहे हैं, जॉनी ब्रिस्टो, मोहम्मद रिजवान और जॉस बटलर। चार बल्लेबाजों को हमने लिया है क्योंकि ये फ्लैट सरफेस होने वाली है, रन हमें देखने को मिल सकता है। Babar Azam, Jason Roy, David Malan और फखार जमान। फ्लैट सरफेस पे ज्यादा बल्लेबाजों को ही अपनी टीम में शामिल करो। ले, लेविस जर्जी, इनको हमने अपनी टीम में शामिल किया है, लेकिन एक्सपेक्टेड प्लेइंग इलेवन के अनुसार इनके और लियम लिविंगस्टोन में काफी कंपटीशन होगा, लेकिन मुझे लगता है कि ये खेलेंगे तो इनको हमने अपनी टीम में शामिल किया है। उसके अलावा हसन अली, आप चाहो तो इनको ड्रॉप कर सकते हो अगर आप ग्रैंड लीग की टीम बनाए हो तो, बाकी अगर आप छोटी लीग खेल रहे हो तो उसमें आप इनको ले सकते हो। काफी अच्छा रिकॉर्ड है इंग्लैंड के खिलाफ, तेरह पारियों में बीस विकेट लिया, साथ ही साथ अच्छे फॉर्म में भी हैं। महमूद और डेविड विले को लिया हुआ है। यहाँ पर फिलहाल मैंने कैप्टन बनाया जॉस बटलर को, वाइस कैप्टन जेसन रॉय को बनाया है, लेकिन टॉस के बाद फाइनली मैं डिसाइड करूंगा फाइनल कैप्टन और वाइस कैप्टन कौन होगा वो मैं बताऊंगा अपने टेलीग्राम चैनल पर। डेविड विले भी मेरी तरफ से preferred captain and vice captain है। तो अब बात करते हैं कि कौन सी टीम ये मुकाबला जीत सकती है। तो दोनों टीमों की possible playing eleven, past stats और मौजूदा फॉर्म को देखते हुए मैं ये आसानी से कह सकता हूं कि इंग्लैंड की टीम पहला टी ट्वेंटी मुकाबला जीतने वाली है। जी हाँ, आपको क्या लगता है कि क्या पाकिस्तान की टीम इंग्लैंड की टीम को मुंहतोड़ जवाब दे पाएगी या फिर इंग्लैंड की टीम एक बार फिर से जो है पाकिस्तान की टीम को परास्त करेगी? जहां तक मुझे लगता है कि इंग्लैंड ही जीतेगी। बाकी आपको क्या लगता है आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर करें, पहली बार चैनल पर आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें। धन्यवाद।